नमस्कार दोस्तों, SHAURYA ACADEMY में एक बार फिर आपका स्वागत है। और जो हमारे patwari एग्जाम के Previous Year Question Paper की सीरीज चल रही है, उसमें से कुछ महत्वपूर्ण क्वेश्चन जो पहले <clears throat> पूछे जा चुके हैं उनको आज की वीडियो में कवर करेंगे। बहुत महत्वपूर्ण क्वेश्चन है और एक क्वेश्चन के साथ साथ चार से पाँच फैक्ट अतिरिक्त फैक्ट को कवर किया जा रहा है, जिससे हमारे पास एक नए तथ्यों का एक बंच तैयार हो जाएगा। तो वीडियोस को पूरा देखिए। चलिए शुरू करते हैं आज के <clears throat> महत्वपूर्ण क्वेश्चन। पहला क्वेश्चन है आज का कि 14 सितंबर किस रूप में मनाया जाता है? 14 सितंबर किस रूप में मनाया जाता है? तो 14 सितंबर जो मनाया जाता है वो <clears throat> राष्ट्रीय हिंदी दिवस के रूप में मनाया जाता है। 14 सितंबर किस रूप में मनाया जाता है? राष्ट्रीय हिंदी दिवस के रूप में मनाया जाता है। और ये क्यों मनाया जाता है? क्योंकि 14 सितंबर 1949 जब हमारा संविधान का निर्माण हुआ था, 14 सितंबर 1949 को संविधान सभा ने यह निर्णय लिया था कि हिंदी केंद्र सरकार की आधिकारिक भाषा होगी। संविधान सभा ने क्या निर्णय लिया था कि हिंदी जो है केंद्र सरकार की आधिकारिक भाषा होगी और इसे भारतीय संविधान के भाग 11 में, भारतीय संविधान के भाग 17 में, जो भारतीय संविधान है हमारा उसके भाग 17 में अनुच्छेद जो आर्टिकल है तीन सौ तिरालीस एक में शामिल किया गया है। तो पहला फैक्ट है कि कब इसको आधिकारिक रूप से अपनाया गया था, तो 14 सितंबर उन्नीस सौ उनचास को संविधान सभा द्वारा निर्णय लिया गया था कि हिंदी केंद्र सरकार की आधिकारिक भाषा होगी। संविधान के किस भाग में? तो संविधान के भाग 17 में और आर्टिकल तीन सौ तिरालीस एक में इसको वर्णित है। यह <clears throat> संविधान के भाग 17 और तीन सौ, अनुच्छेद तीन सौ तिरालीस एक में वर्णन इसका मिलता है संघ की राजभाषा के रूप में। किसकी? संघ की राजभाषा के रूप में। और जो हिंदी की लिपि है वो कौन सी लिपि है? देवनागरी। ये भी याद रखना है, हिंदी की लिपि कौन सी है? देवनागरी। तो हिंदी की लिपि कौन सी है? देवनागरी। 14 सितंबर उन्नीस सौ उनचास, भाग 17, आर्टिकल तीन सौ तिरालीस, संघ की राजभाषा और देवनागरी। ये राष्ट्रीय हिंदी दिवस के रूप में हम 14 सितंबर को मनाते हैं। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। खजुराहो किस वंश वंशज की सांस्कृतिक राजधानी थी? तो खजुराहो किस वंशज की सांस्कृतिक राजधानी थी? खजुराहो चंदेल वंशज की सांस्कृतिक राजधानी थी। किस वंशज की? चंदेल वंशज की। और जो खजुराहो के मंदिरों का निर्माण हुआ था वो नौ सौ पचास, नौ सौ पचास ईस्वी से लेकर एक हज़ार पचास ईस्वी के बीच में हुआ था। कब हुआ था? 950 ईस्वी से 1050 ईस्वी के बीच में। और यहाँ के जो मंदिर हैं वो हिंदू और जैन जैन धर्म को समर्पित हैं। किनको समर्पित हैं? हिंदू और जैन, जैन धर्म को समर्पित हैं। और जो वर्तमान खजुराहो है वो किस जिले में है? छतरपुर जिले में। छतरपुर जिले में।
खजुराहो किस जिले में है? छतरपुर जिले में। और खजुराहो से एक फैक्ट और मिलता है, जो मध्य प्रदेश का पहला हीरा संग्रहालय है वो भी कहाँ है? खजुराहो में है। मध्य प्रदेश का जो पहला हीरा संग्रहालय है वो कहाँ है? छतरपुर जिले में। इस तरह से खजुराहो से संबंधित बहुत सारे फैक्ट कवर हो रहे हैं। चलिए नेक्स्ट देखते हैं। मध्य प्रदेश राज्य में कुल कितने जिले हैं? तो मध्य प्रदेश राज्य में जो वर्तमान है अभी बावन जिले हैं। चूँकि ये पुराना क्वेश्चन है, इसमें वो ऑप्शन दी, दिया नहीं गया है। बावन जिले हैं वर्तमान जो मध्य प्रदेश में कितने? बावन जिले हैं। 2018 में निवाड़ी नया जिला बना था, निवाड़ी नया जिला बना था। उसके बाद से जो जिलों की संख्या हो गई है वो बावन हो गई है। तो वर्तमान मध्य प्रदेश में कुल कितने जिले हैं? बावन जिले हैं। <clears throat> और 2018 में जो नवनिर्मित जिला है वो निवाड़ी है। इन नेताओं में से कौन खिलाफत आंदोलन के मुख्य नेता थे? इन नेताओं में से कौन खिलाफत आंदोलन के मुख्य नेता थे? तो यहाँ पे जो ऑप्शन दिया हुआ है उसमें से महात्मा गांधी, क्योंकि 1919 से उन्नीस सौ सैंतालीस तक गांधी युग रहा, तो महत्वपूर्ण भूमिका महात्मा गांधी जी की थी। लेकिन जो खिलाफत आंदोलन के जो मुख्य नेता थे वो अलू अली बंधु थे, अली बंधु। और खिलाफत आंदोलन कब से कब तक चला? 1919 से 1922 तक चला। अली बंधु थे जो मोहम्मद अली, शौकत अली, हकीम अजमल खां और अबुल कलाम आज़ाद की भी महत्वपूर्ण भूमिका रही है खिलाफत आंदोलन में। तो मुख्य रूप से जो भूमिका निभाई है वो कौन? अली बंधु ने निभाई है, मोहम्मद अली, शौकत अली, इसके अलावा हकीम अजमल खां भी रहे हैं, अबुल कलाम आज़ाद भी रहे हैं। लेकिन जो ऑप्शन दिया है उसके हिसाब से महात्मा गांधी जी। चलिए नेक्स्ट, बाबा साहब डॉक्टर भीमराव अंबेडकर का जन्म स्थान कहाँ है? तो बाबा साहब भीमराव अंबेडकर का जो जन्म दिवस है वो महू में है। कहाँ है? महू में। और ये हमारे स्वतंत्र भारत के प्रथम विधि और न्याय मंत्री रहे हैं। डॉक्टर भीमराव अंबेडकर भारतीय संविधान के जनक रहे हैं, भारतीय संविधान के निर्माता रहे हैं, को जनक बोला जाता है। प्रथम विधि और न्याय मंत्री रहे हैं। भारतीय संविधान सभा के मसौदा समिति के अध्यक्ष रहे हैं, मसौदा समिति के ये अध्यक्ष रहे हैं, मसौदा समिति के अध्यक्ष रहे हैं। 1990 में इन्हें भारत रत्न दिया गया है। डॉक्टर भीमराव अंबेडकर को 1990 में इन्हें भारत रत्न दिया गया है। और ये ऐसे व्यक्ति थे जिन्होंने तीनों गोलमेज सम्मेलन में भाग लिया था। जो राउंड टेबल कॉन्फ्रेंस हुई थी, थी तो उन तीनों ही गोलमेज सम्मेलन में डॉक्टर भीमराव अंबेडकर भाग लिए थे। तो इस तरह से डॉक्टर भीमराव अंबेडकर के बहुत सारे फैक्ट हम कवर कर रहे हैं। चलिए देखते हैं आगे। जयप्रकाश नारायणन निम्न में से किससे संबंधित थे? तो जयप्रकाश नारायणन निम्न में से कांग्रेस सोशलिस्ट पार्टी से संबंधित थे। किससे संबंधित थे? कांग्रेस सोशलिस्ट पार्टी से संबंधित थे। इसके अलावा जयप्रकाश नारायणन को लोकनायक कहा जाता है। क्या कहा जाता है? लोकनायक।
लोकनायक कहा जाता है। संपूर्ण क्रांति के आंदोलन करता थे, संपूर्ण क्रांति के आंदोलन करता थे। और 1970 में इंदिरा गांधी जब प्रधानमंत्री थे तो उनमें एक मजबूत विपक्ष की भूमिका के रूप में जयप्रकाश नारायण को जाना जाता है। तो इस तरह से जयप्रकाश नारायण के तो देख लिए। अब देख लेते हैं मध्य प्रदेश का उच्च न्यायालय कहाँ है? तो मध्य प्रदेश का उच्च न्यायालय जबलपुर में है। मध्य प्रदेश का उच्च न्यायालय जबलपुर में है और इसकी दो खंडपीठ हैं, वो कहाँ हैं? इंदौर और ग्वालियर में दो खंडपीठ हैं, इंदौर और ग्वालियर में खंडपीठ है और भोपाल में प्रस्तावित है, अभी है नहीं, भोपाल में प्रस्तावित है। तो जो मुख्य उच्च न्यायालय कहाँ है? जबलपुर में है। इसकी खंडपीठ इंदौर और ग्वालियर में है। और इनके खंडपीठ का निर्माण कब हुआ था? 28 नवंबर 1968। 28 नवंबर 1968 को इंदौर और ग्वालियर में खंडपीठ का निर्माण किया गया था। राजा राम मोहन राय जुड़े थे। राजा राम मोहन राय एक महान व्यक्तित्व थे। इन्हें भारतीय पुनर्जागरण का अग्रदूत कहा जाता है। राजा राम मोहन राय को भारतीय पुनर्जागरण का अग्रदूत कहा जाता है और ये ब्रह्म समाज से जुड़े थे। ब्रह्म समाज से 1928 में इन्होंने ब्रह्म समाज का निर्माण किया था, ब्रह्म समाज की स्थापना की थी। आधुनिक भारत के जनक कहा जाता है और ये भारतीय समाज की कट्टरता, रूढ़िवादिता और अंधविश्वासों को दूर करके उसे आधुनिक बनाने का प्रयास किया था। इन्होंने बहुत सारे समाज सुधार किए, बाल विवाह, सती प्रथा, जाति प्रथा, कर्मकांड का पुरजोर विरोध किया। इनकी जो रचनाएं हैं वो संवाद कौमुदी है। इनकी जो रचना रचना कौन सी है? संवाद, ये भी प्रश्न पूछा जा सकता है कि संवाद कौमुदी किसकी रचना है? संवाद कौमुदी, मिरातुल अखबार, मिरातुल अखबार, ये इत्यादि इनकी महत्वपूर्ण रचना है। और ये करंट अफेयर्स से भी संबंधित है कि इनकी 2023 में 2023 में इनकी 250वीं जयंती के रूप में एक वार्षिक उत्सव मनाया जा रहा है। 2023 में इनकी 250वीं जयंती पूरी हो रही है, उसमें एक वार्षिक उत्सव मनाया जा रहा है। और राजा राम मोहन राय लाइब्रेरी फाउंडेशन में, जो राजा राम मोहन राय लाइब्रेरी फाउंडेशन है, उसमें इनकी मूर्ति का अनावरण किया जाना है। <clears throat> तो राजा राम मोहन राय का अना का 250वीं जयंती कब पूरी हो रही है? 2023 में। और उसके लिए भारत सरकार ने एक वर्षीय उत्सव का आयोजन किया है जो 2023 में मनाया जाएगा। 2023 में इसका समापन होगा। और राजा राम मोहन राय लाइब्रेरी फाउंडेशन में मूर्ति का भी अनावरण किया जाएगा। तो इस तरह से करंट अफेयर्स के हिसाब से भी राजा राम मोहन राय इंपॉर्टेंट हो जाते हैं।
नेक्स्ट, न्यायमूर्ति रनाडे किससे जुड़े हुए थे? तो न्यायमूर्ति रनाडे प्रार्थना समाज से जुड़े हुए थे। किससे जुड़े हुए थे? प्रार्थना समाज से जुड़े हुए थे। इसके अलावा वो दक्कन एजुकेशन सोसाइटी से भी जुड़े थे। किससे जुड़े थे? दक्कन एजुकेशन सोसाइटी, विधवा पुनर्विवाह समिति के भी अध्यक्ष रहे हैं। विधवा पुनर्विवाह समिति के भी में भी इनकी महत्वपूर्ण भूमिका रही है। इसके अलावा राजा राम मोहन राय को महाराष्ट्र का सुकरात बोला जाता है। <clears throat> इनके कार्यों के आधार पर इनको महाराष्ट्र का सुकरात बोला जाता है। तो इस तरह से बहुत सारे फैक्ट कवर हो रहे हैं। प्रार्थना समाज, दक्कन एजुकेशन सोसाइटी, विधवा पुनर्विवाह समिति से संबंधित रहे हैं। महाराष्ट्र के सुकरात के रूप में इन्हें जाना जाता है। लोकसभा सदस्य सांसद बनने के लिए न्यूनतम उम्र कितनी है? तो जो लोकसभा सदस्य हो चाहे विधानसभा सदस्य हो, उनकी जो न्यूनतम उम्र है वो 25 वर्ष है। लोकसभा और विधानसभा विधानसभा चाहे आप एमपी बनिए चाहे आप एमएलए बनिए, इनकी उम्र जो है 25 वर्ष है। <clears throat> कितनी है? 25 वर्ष। जो 18 वर्ष है ये आपको वोट डालने का उत्तराधिकारी बनाता है। यदि 18 साल के आप हो गए हैं तो आप वोट डालने के उत्तराधिकारी हैं। राष्ट्रपति, प्रेसिडेंट और उपराष्ट्रपति, वाइस प्रेसिडेंट, इन दोनों की उम्र 35 वर्ष है। यदि आपको राष्ट्रपति और वाइस प्रेसिडेंट से संबंधित पूछा जाता है कि इनकी उम्र कितनी है तो इनका निर्वाचन का 35 वर्ष। न्यूनतम आयु कितनी होनी चाहिए? 35 वर्ष राष्ट्रपति उपराष्ट्रपति का। लोकसभा सदस्य और विधानसभा सदस्य के बनने की उम्र कितनी होनी चाहिए? 25 और 18 वर्ष आपके चुनाव डालने के उत्तराधिकारी बनने की उम्र होनी चाहिए। चलिए नेक्स्ट देख लेते हैं। वर्ग किलोमीटर में मध्य प्रदेश राज्य का क्षेत्रफल कितना है? तो वर्ग किलोमीटर में मध्य प्रदेश का का राज्यफल तीन सौ आठ दो सौ बावन है और ये क्षेत्रफल की दृष्टि से दूसरा सबसे बड़ा राज्य है। यदि भारत में राज्यों की श्रेणी में देखें तो दूसरा सबसे बड़ा राज्य है। पहला जो क्षेत्रफल की दृष्टि से सबसे ज़्यादा बड़ा क्षेत्रफल वाला राज्य है वो राजस्थान है। <clears throat> तो पहली, पहले स्थान पर राजस्थान है, दूसरे स्थान पर मध्य प्रदेश है और जो इसका क्षेत्रफल है तीन सौ आठ दो सौ बावन है वर्ग किलोमीटर। चलिए नेक्स्ट। <clears throat> इंदौर के होलकर राजाओं ने कहाँ राज्य किया? इंदौर के होलकर राजाओं ने कहाँ राज्य किया? तो इंदौर के होलकर राजाओं ने मालवा में राज्य किया। उज्जैन की राजधानी रही है, बाद में धार जिले को इन्होंने राजधानी बनाया था। और होलकर राजाओं के संस्थापक के रूप में मल्हार राव होलकर को जाना जाता है। संस्थापक कौन है? मल्हार राव होलकर।
सत्रह सौ इकसठ। मल्हार राव होलकर जो होलकर वंश की स्थापना कब की थी? सत्रह सौ इकसठ में मल्हार राव होलकर ने की थी। नीचे दिए गए विटामिनों में से कौन सा विटामिन पानी में घुल जाता है? नीचे दिए हुए विटामिनों में कौन सा पानी में घुल जाता है? तो इसका इसका जो राइट आंसर है वो सी है, विटामिन सी। इसमें एक ट्रिक भी है के ई डी ए, कीड़ा, के E D A, के ई डी ए, इसको याद रखिएगा। और ये क्या है? ये वसा में घुलनशील है, वसा में घुलनशील है कीड़ा। तो यहाँ पे vitamin A, vitamin D, vitamin K, ये तीनों क्या है? वसा में घुलनशील है। एकमात्र बच रहा है जो पानी में घुलनशील है, विटामिन सी। तो <clears throat> ये कीड़ा को भी याद रखिएगा, हो सकता है इनमें से इससे संबंधित प्रश्न पूछ ले कि कौन से वसा में घुलनशील हैं, तो चार विटामिन जो है वसा में घुलनशील है, के ई डी ए। नेक्स्ट है, भारत में सबसे लंबे बांध का नाम क्या है? तो भारत के सबसे लंबे बांध का नाम हीराकुंड है, ये उड़ीसा में है। भारत के सबसे लंबे बांध का नाम क्या है? हीराकुंड, ये उड़ीसा में है। इसके अलावा एक फैक्ट और देख लेते हैं, भारत का सबसे ऊंचा गुरुत्वीय बांध कौन सा है? सबसे ऊंचा गुरुत्वीय बांध कौन सा है? तो ये भाखड़ा नंगल है, क्योंकि इसमें कंफ्यूजन होता है हीराकुंड और भाखड़ा नंगल में, भाखड़ा नंगल। <clears throat> तो यदि सबसे लंबा बांध पूछा जाता है तो हीराकुंड उड़ीसा है, और यदि सबसे ऊंचा गुरुत्वीय बांध पूछा जाता है, गुरुत्वीय ग्रेविटेशनल, तो वो कौन सा है? भाखड़ा नंगल, जो पंजाब में है, सतलज नदी पे बना हुआ है। नीचे दिए किस विकल्प में मैग्नीशियम मौजूद है? तो नीचे दिए हुए विकल्प में मैग्नीशियम क्लोरोफिल में मौजूद है, ये पौधों में पाया जाता है। पौधे जो फोटोसिंथेसिस प्रकाश संश्लेषण की क्रिया होती है उसमें क्लोरोफिल एक महत्वपूर्ण घटक होता है, और इसी के कारण जो पौधों का कलर होता है, पत्तियों का कलर होता है, वो हरे कलर का होता है। तो जो मैग्नीशियम की मौजूदगी है वो क्लोरोफिल में होती है। राष्ट्रीय खेल दिवस प्रत्येक वर्ष को मनाया जाता है। तो राष्ट्रीय जो खेल दिवस प्रत्येक वर्ष को उनतीस अगस्त को मनाया जाता है। किस दिन मनाया जाता है? उनतीस अगस्त को। और ये महान हॉकी के महान खिलाड़ी जिन्हें हॉकी का जादूगर बोला जाता है, major Dhyanchand, major Dhyanchand, major Dhyanchand के जन्म दिवस के उपलक्ष्य में 29 अगस्त को, चूंकि 29 अगस्त को इनका जन्म दिवस था, तो मेजर ध्यानचंद के जन्म दिवस को राष्ट्रीय खेल दिवस के रूप में मनाया जाता है। और अभी जो भारत का सबसे बड़ा खेल रत्न पुरस्कार है उसे मेजर ध्यानचंद खेल रत्न पुरस्कार के नाम से ही जाना जाता है। और जो 2022 का खेल रत्न पुरस्कार जो दिया गया है, जो वर्तमान खेल रत्न पुरस्कार दिया गया है, वो दिया गया है अचल शरत कमल को। किसको दिया गया है? अचल शरद कमल को। अचल शरद कमल को टेबल टेबल टेनिस के प्लेयर हैं। इन्हें जो अभी 2022 का जो दिया गया है राष्ट्रीय खेल खेल रत्न पुरस्कार, मेजर ध्यानचंद राष्ट्रीय खेल रत्न पुरस्कार, वो अचर कमल, अचल शरद कमल को दिया गया है और ये टेबल टेनिस के प्लेयर हैं। इस तरह से करंट अफेयर का भी क्वेश्चन देख लेते हैं। <clears throat> अब देखते हैं, एक राज्य का राज्यपाल होता है तो राज्य का राज्यपाल जो होता है वो संवैधानिक प्रमुख होता है। संविधान में निहित है राज्यपाल का पद, संवैधानिक प्रमुख होता है और इसको, इसकी जो नियुक्ति करता है, नियुक्ति करता है वो अनुच्छेद 155 के तहत, किसके तहत? अनुच्छेद 155 के तहत राष्ट्रपति करते हैं। तो राज्यपाल की नियुक्ति से यदि प्रश्न पूछा जाता है कि राज्यपाल की नियुक्ति कौन करता है, तो राष्ट्रपति करता है। किस अनुच्छेद के तहत करता है? तो अनुच्छेद 155 के तहत करता है और ये संवैधानिक प्रमुख है। यदि राज्यपाल की उम्र पूछा जाता है कि इनकी न्यूनतम उम्र के कितनी होती है, तो राज्यपाल की जो न्यूनतम उम्र होती है वो 35 वर्ष होती है। राज्यपाल की कितनी न्यूनतम उम्र होती है? 35 वर्ष। और जो वर्तमान मध्य प्रदेश के राज्यपाल हैं श्री मंगू भाई पटेल हैं। वर्तमान मध्य प्रदेश के राज्यपाल कौन है? मंगू भाई पटेल। मंगू भाई पटेल ये वर्तमान मध्य प्रदेश के राज्यपाल हैं। तो इस तरह से ये इनको भी याद रखिएगा क्योंकि करंट अफेयर से भी क्वेश्चन पूछे जाते हैं। <clears throat> वर्तमान में भारत के नियंत्रक और महालेखा परीक्षक कैग कौन है? तो तो इसमें से कोई ऑप्शन नहीं है क्योंकि पुराना क्वेश्चन है, उस समय के हिसाब से राजीव महर्षि थे। लेकिन वर्तमान में जो कैग हैं हमारे वो कौन है? श्री गिरीश मुर्मू। कौन है? श्री गिरीश मुर्मू। ये जम्मू कश्मीर के इससे पहले उपराज्यपाल भी रहे हैं। तो श्री गिरीश मुर्मू जो हैं कैग हैं और ये, ये 8 अगस्त 2020 से कैग के पद में हैं। और भारतीय संविधान में जो कैग को भारत के नियंत्रण और महालेखा परीक्षक का वर्णन मिलता है तो आर्टिकल एक सौ वन फोर्टी एट, एक सौ अड़तालीस से लेकर एक सौ इक्यावन तक में इसका वर्णन मिलता है। तो ये महत्वपूर्ण हो सकता है कि आर्टिकल पूछ ले तो इनका जो वर्णन मिलता है अनुच्छेद 148 से लेकर एक सौ इक्यावन में मिलता है। और जो वर्तमान कैग हैं वो गिरीश मुर्मू हैं। <clears throat> नेक्स्ट देख लेते हैं, भारत के पहले ओडीआई क्रिकेट के कप्तान कौन है? तो ये मंसूर अली खान पटौदी हैं। कौन है? मंसूर अली खान पटौदी हैं। स्माइलिंग बुद्धा के नाम से किसे जाना जाता है? स्माइलिंग बुद्धा के नाम से किसे जाना जाता है? तो ये हमारा परमाणु परीक्षण का एक सीक्रेट कोड था, तो इसका जो राइट आंसर हो जाएगा बी। भारत के सबसे सफल परमाणु परीक्षण, भारत का सबसे सफल परमाणु परीक्षण का कोड था, परीक्षण का कोड था। इसे कब परीक्षण किया गया था? 18 मई 1974। कब इसे परीक्षण किया गया था? 18 मई 1974 को पोखरण में।
पोखरण में 18 मई 1974 को को। और इसके जो जो वैज्ञानिक थे वो कौन थे? राजा रमन्ना। राजा रमन्ना। पोखरण राजस्थान में परीक्षण किया गया था। तो स्माइलिंग बुद्धा किस नाम से जाना जाता है? तो ये सब सबसे सफल परमाणु परीक्षण के लिए एक कोड के नाम से जाना जाता है। इस तरह से आज हमने लगभग 25 क्वेश्चनों को कवर किया है, जो बहुत ही महत्वपूर्ण है और इनके अलावा उनके अतिरिक्त फैक्ट भी कवर किए हैं। बाकी के क्वेश्चन हम नेक्स्ट वीडियो में देखेंगे। वीडियो को सब्सक्राइब कीजिए और अधिक से अधिक लोगों तक शेयर कीजिए। इस तरह से हम नेक्स्ट वीडियो और और अधिक फैक्ट के साथ फिर लाके और नेक्स्ट वीडियो में हम चर्चा करेंगे। धन्यवाद।